चलिए अब हम एक प्रॉब्लम को सॉल्व कर लेते हैं। इस प्रॉब्लम में हमें यह पूछा है कि पोटेशियम सुपर ऑक्साइड पैरामैग्नेटिक क्यों होता है। तो चलिए देखते हैं कि ऐसा क्यों होता है। तो अगर हम पोटेशियम सुपर ऑक्साइड की बात करें तो इसमें पोटेशियम के प्लस आयन के फॉर्म में होता है, वहीं ऑक्सीजन सुपर ऑक्साइड आयन के फॉर्म में होता है, जिसका फॉर्मूला होता है O two minus. और यहाँ पर पोटेशियम का ऑक्टेट कंप्लीट होता है और सारे इलेक्ट्रॉन्स पेयर्ड होते हैं, तो इसमें पैरामैग्नेटिक नेचर पोटेशियम आयन के प्रेजेंस से नहीं आता है। यहाँ पर पैरामैग्नेटिक नेचर सुपर ऑक्साइड आयन के प्रेजेंस के कारण होता है। इसको एक्सप्लेन करने के लिए हमें सुपर ऑक्साइड आयन का एनर्जी लेवल डायग्राम बनाना पड़ेगा, जो कि हमें कुछ इस तरह से दिखेगा। आप यहाँ पर नोटिस कर सकते हैं कि सिग्मा स्टार 2p molecular orbital में एक अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट है और हम जानते हैं कि अगर किसी भी कंपाउंड में अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट होता है तो वह पैरामैग्नेटिक नेचर का होता है। सिंस यहाँ पर सुपर ऑक्साइड आयन में एक अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है, इसीलिए potassium super oxide paramagnetic nature का होता है और कलर्ड कंपाउंड बनाता है, जो कि हमें येलो या फिर ऑरेंज कलर का दिखता है। आई होप आप इस प्रॉब्लम को समझ गए होंगे।